हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज के इस टॉपिक में हम सांप्रदायिक पंचाट, छोटे छोटे टॉपिक हैं, पूना समझौता और साथ ही हम यहाँ पर तृतीय गोलमेज सम्मेलन देखेंगे। तो ये छोटे छोटे टॉपिक ही जो हैं एग्जाम में क्रम में लगाने पर जो है पूछे जाते हैं। तो या तो आप इसलिए मैंने थंबनेल भी उसी क्रम में लगाए हैं ताकि आपको जो ये घटनाएं हैं वो अच्छे से पता हो सके। तो सांप्रदायिक पंचाट से हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, जो कि 1932 में ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने 16 अगस्त 1932 को कम्युनल अवार्ड जारी किया, जिसमें विभिन्न संप्रदायों को प्रतिनिधित्व दिया गया था। इस पंचाट में पृथक निर्वाचन पद्धति को दलितों पर लागू कर दिया गया और पहले ये केवल मुसलमानों पर था और ये अब दलित वर्ग को हिंदुओं से अलग करने की ब्रिटिश चाल थी। केवल प्रांतीय विधान मंडलों में मुसलमानों, सिखों, ईसाइयों, एंग्लो इंडियनों तथा महिलाओं के लिए पृथक निर्वाचन की सुविधा प्रदान की गई। उत्तरी पश्चिमी सीमांत प्रांत को छोड़कर सभी प्रांतों में महिलाओं के लिए पृथक निर्वाचन मंडल बनाए गए। गांधी जी ने दलितों वर्ग को जो है पृथक निर्वाचन मंडल दिए जाने के विरोध में यरवदा जेल में 20 सितंबर 1932 को अपना पहला आमरण अनशन शुरू कर दिया। अंबेडकर ने इसे राजनीतिक धूर्तता कहा है। अब देखते हैं पूना समझौता 1932। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, मदन मोहन मालवीय, पुरुषोत्तम दास, सी आर राजगोपालाचार्य आदि के प्रयासों से 26 सितंबर 1932 को गांधी जी व दलित नेता अंबेडकर के बीच जो है पूना समझौता हुआ था। गांधी जी ने उपवास समाप्त कर दिया। पूना पैक्ट के अनुसार दलितों के लिए जो है पृथक निर्वाचन व्यवस्था समाप्त करने के लिए थी ये समझौता और विभिन्न प्रांतीय विधानमंडलों के दलित वर्गों के लिए 140 सीटें आरक्षित की गई। सांप्रदायिक पंचाट में जो है पंचाट में इकहत्तर थी, तो गांधी जी ने ऑफर दिया कि 170 सीटें हम देंगे और जो है अंबेडकर जी मान जाइए। तो अंबेडकर फाइनली जो है मान जाते हैं क्योंकि सीटें यहाँ पर आरक्षित ज़्यादा थी इसकी अपेक्षा। केंद्रीय विधानमंडलों में 18% सीटें दलित वर्ग के लिए आरक्षित की गई। पूना समझौता पैक्ट पर कुल 17 प्रमुख लोगों के क्या थे, हस्ताक्षर थे और इन प्रमुख व्यक्तियों में कौन-कौन से थे? मदन मोहन मालवीय, डॉक्टर अंबेडकर, सी राजगोपालाचार्य, तेज बहादुर सप्रू, जयकर, घनश्याम दास बिरला, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। गांधी जी ने स्वयं इस पर हस्ताक्षर नहीं किए थे, गांधी जी की ओर से मालवीय जी ने किए थे। इस समझौते में सी सी राजगोपालाचारी इतने प्रसन्न थे कि उन्होंने अंबेडकर से यह कलम इतिहास की धरोहर के रूप में ले लिया और उससे उन्होंने जिससे उन्होंने इस समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। डॉक्टर वी एस मुंजे ने अंबेडकर पर यह कहकर आक्रमण किया कि उन्हें उदार ब्रिटिश सरकार द्वारा थोपा गया नेतृत्व प्राप्त हुआ था, क्योंकि उनकी सेवाएँ राष्ट्रवादी नेताओं को बाधा पहुँचाने के लिए आवश्यक थी। अब गांधी जी द्वारा अस्पृश्यता निवारण के प्रयास किए गए। तो इसको देख लेते हैं। पूना समझौता के बाद गांधी जी ने अस्पृश्यता समाप्त मतलब उन्होंने देखा कि समाज में अस्पृश्यता बहुत ज़्यादा है तो इस पर उन्होंने रचनात्मक कार्य किया और इसको समाप्त करने के लिए रुचि ली। सितंबर 1932 को गांधी जी ने हरिजन सेवक संघ अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी लीग की स्थापना की। घनदास घन श्यामदास बिरला जिसके प्रथम अध्यक्ष थे और अमित लाल ठक्कर इसके प्रथम सचिव थे। जनवरी 1933 से गांधी जी ने जेल से ही हरिजन नामक साप्ताहिक पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया। दलितों को हरिजन नाम गांधी जी ने ही दिया था। 8 मई 1933 को गांधी जी ने जेल में ही अस्पृश्यता को समाप्त करने के लिए 21 दिन का उपवास की शुरुआत की। उपवास के कुछ समय बाद ही सरकार ने गांधी जी को रिहा कर दिया। जेल से रिहा होने के बाद गांधी जी ने सत्याग्रह आश्रम वर्धा में आ गए और गांधी जी ने अस्पृश्यता छुआछूत के निवारण के लिए 7 नवंबर 1933 से 23 जुलाई 1934 तक जो है बीस हज़ार किलोमीटर हरिजन यात्रा वर्धा मार्च से शुरू किया। इस यात्रा में गांधी जी को पहले काले झंडे दिखाए गए और क्या मेरे, क्या कोई मेरे सम्मुख यह प्रमाणित कर सकता है कि अस्पृश्यता हिंदू धर्म का अभिन्न अंग है, गांधी जी ने यह कहा था। अब हम बात करेंगे तीसरा गोलमेज सम्मेलन। तो 17 नवंबर 1923 से 24 दिसंबर 1923 तक लंदन में तीसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ, जिसमें कांग्रेस ने भाग नहीं लिया। इसमें कांग्रेस, इसमें कुल जो है 46 प्रतिनिधियों ने भाग लिया। इसकी अध्यक्षता भी रैमजे मैकडोनाल्ड ने की थी। इस प्रकार तीनों गोलमेज सम्मेलन की अध्यक्षता रैमजे मैकडोनाल्ड ने की थी। इस प्रकार वायसराय विलिंगटन थे। भीमराव अंबेडकर ने दलित वर्ग के प्रतिनिधि के रूप में तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। वे एस एस कंटेरोसी जहाज़ में गए थे। तीसरे गोलमेज सम्मेलन में जिन्ना की सदस्यता से वंचित कर दिया गया था और तेज बहादुर सप्रू ने भी तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था।